दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे auto coin auto swap coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में। करेंटली कॉइन 286 यूएसडी पर ट्रेड कर रहा है। एक अच्छा ब्रेकआउट, एक अच्छा अप ट्रेंड इसके प्राइस में कल से अभी तक देखने को मिला। पिछले पाँच छः दिनों से लगातार मूवमेंट इसके प्राइस में देखने को मिल रहा है। कल से अभी तक ऑलमोस्ट इसके प्राइस में 45% का क्विक पंप देखने को मिला है। 237 वाले एरिया से इसने 355 वाला एरिया ट्राई किया और अभी 286 पर ट्रेड कर रहा है। क्या रीज़न निकल के आ रहा है इस ब्रेकआउट का? आपने अगर इस कॉइन को बाय किया तो आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे as a trader, long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप किन एरियाज पर नजरें बना रख सकते हैं? ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करें इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की ताकि वहाँ पर आप उनको proper guidance, proper strategy share कर पाएँ, सिग्नल शेयर कर पाएँ, चैट एक्सेस वहाँ पर मिलेगा और बहुत सारे बेनिफिट्स ताकि वो क्रिप्टो लॉसेस से बच पाए। मार्केट में जो नई चीज़ें हैं उनमें जल्दीबाजी नहीं करे, किसी भी कॉइन में ऊपर की तरफ बाइंग नहीं करे, ये सारी चीज़ें वहाँ पर उनको सिखाई जाएगी। तो जो इंटरेस्टेड है वो इंस्टा पर डीएम कर सकते हैं, इंस्टा के लिंक डिस्क्रिप्शन में है। 286 यूएसडी पर ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। ये 15 मिनट का चार्ट ओपन है और यहाँ पर इसने नाइट के टाइम में एक सिंगल कैंडल में एक अच्छा ब्रेकआउट लिया था जो कि 271 से 355 वाला था। डेली का चार्ट ओपन करते हैं और सपोर्ट एरिया की बात करते हैं तो यहाँ पर अगर देखें तो 145 वाला लो इस कॉइन ने अभी करेंटली बनाया था। वहाँ से अगर देखें तो पिछले 8 से 10 दिनों में इस कॉइन ने बहुत अच्छी रिकवरी की है। ऑलमोस्ट 150% से ज़्यादा की रिकवरी इस कॉइन में देखने को मिली। 145 यूएसडी से इसने 355 वाला एरिया ट्राई किया और लगातार अच्छी खासी स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल हमें डेली के अंदर देखने को मिल रही है। रीज़न क्या निकल के आ रहा है? सबसे फर्स्टली रीज़न है ये एक डेक्स है। ऑटो जो ये कॉइन है ये ऑटो फॉर्म प्रोटोकॉल है, उसका नेटिव यूटिलिटी और गवर्नेंस टोकन है। और ये जो है ऑटो फॉर्म प्रोटोकॉल ये डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है और वन स्टॉप डीफाई प्लेटफॉर्म है जो कि लोवेस्ट फी चार्ज करता है। और जैसे ही ये जो एफ टी एक्स की हाइप क्रिएट हुई, देखिए एफ टी एक्स कोलेप्स हुआ, उसका इम्पैक्ट सारे कॉइन्स पर देखने को मिला। लेकिन जो डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है या फिर डिसेंट्रलाइज फिनांस है, जो भी डिसेंट्रलाइज एरिया में वर्क कर रहे हैं, उन सारे कॉइन्स में या तो एक्सचेंजेस है तो उनका जो नेटिव टोकन है उसमें, या फिर जैसे अभी वॉलेट, जो भी वॉलेट के टोकन है उनमें एक अच्छा पंप देखने को मिला, अच्छी रिकवरी देखने को मिली। और उन सारे कॉइन्स में 90% जो कॉइन्स हैं उन्होंने जो प्रीवियस एरिया पर जहां पर ट्रेड कर रहे थे उससे भी ऊपर वाला एरिया ट्राई किया। इसी की बात नहीं कर रहे हम, चाहे डी वाई डी एक्स की बात कर लो, चाहे जो ट्रस्ट वाले टोकन है उसकी बात कर लो, और दूसरे भी कुछ अच्छे कॉइन्स हैं, उन सब कॉइन्स में इस टाइप का पंप देखने को मिला। इस कॉइन ने यहाँ पर टू फिफ्टी फाइव टू सिक्सटी पर ट्रेड कर रहा था, यहाँ से डंप देखने को मिला और अभी इसने वो जो प्रीवियस एरिया उससे भी ऊपर इस कॉइन ने यहाँ पर मूव कर गया। तो ये रीजन निकल कर आया। दूसरा, इस कॉइन की अगर सप्लाई की बात करें तो मैक्सिमम सप्लाई 80,000 की है। सर्कुलेटिंग में 53,000 जो कॉइन है वो अभी करेंटली सर्कुलेटिंग में है, तो बहुत ज़्यादा सप्लाई भी नहीं है। मार्केट कैप के हिसाब से इसी 637 रैंक का कॉइन है जिसमें धीरे धीरे ऊपर की तरफ मूवमेंट हो रहा है। अब यहाँ पर आपने अगर इस कॉइन को बाय किया है ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से फोर टू फाइव डेज एगो या टू डेज एगो, अच्छे लेवल पर टू हंड्रेड से नीचे या two hundred forty, two hundred twenty पर भी, तो एक अच्छा प्रॉफिट आपको देखने को मिल रहा होगा। और ये जो ये जो मूवमेंट है नीचे की तरफ, ये कोई करेक्शन नहीं है, ये सिर्फ मार्केट में जो फॉल है। यहाँ पर अगर बात करें तो B T C sixteen thousand four hundred के अराउंड ट्रेड कर रहा है, sixteen thousand nine hundred, sixteen thousand eight hundred तक बी टी सी चला गया था और भी थोड़ा सा करेक्शन लेवल देखने को मिल रहा है क्योंकि मार्केट में बहुत ज़्यादा मूवमेंट अभी हो नहीं रहा है। और बी टी सी को जब बी टी सी स्टेबल रहता है या नॉर्मल मूव करता है तो जो अप ट्रेंड वाले कॉइन्स हैं उनमें अच्छा मूव होता है, लेकिन जब बी टी सी में थोड़ा सा फॉल रहता है तो वो उसको फॉलो करते हैं। तो आपके लिए टारगेट्स की अगर बात करें तो यहाँ पर एक अच्छा मूवमेंट हुआ है। जिन लोगों ने अंडर 200 या 220 के अराउंड भी बाय किया होगा उनको थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट का प्रॉफिट देखने को मिल रहा होगा। तो उनके लिए टारगेट रहेगा, फर्स्ट टारगेट रहेगा 300 यूएसडी और सेकंड टारगेट रहेगा 310 से लेके 320। मूव करेगा यहाँ से ऊपर की तरफ ट्राई करेगा और हो सकता है कि 350 को भी क्रॉस कर जाए। यहाँ से एक चीज़ कंफर्म है कि यहाँ से आपको जो आपकी बाइंग है अगर 240 या 230 से नीचे बाइंग है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उससे ऊपर जिन लोगों की बाइंग है उनको यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम ये हो सकती है कि आप ऊपर की तरफ बाय करके अगर थोड़ा करेक्शन देखने को मिलता है प्राइस में, मार्केट में, या फिर इस कॉइन में थोड़ा करेक्शन देखने को मिलता है तो ये कॉइन आ सकता है टू थर्टी टू फोर ट्वेंटी तक आ सकते हैं, क्योंकि जिस टाइप से मूवमेंट होता है उस टाइप से करेक्शन नॉर्मल है। ये चीज़ें नहीं कि किसी भी आ, कितना ही अच्छा प्रोजेक्ट हो लेकिन करेक्शन देखने को मिलता है। तो जिन लोगों को 220 तक बाइंग बाइंग है वहाँ तक आएगा भी सही तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बाई वापस रिकवर कर जाएगा। लेकिन उससे ऊपर जिन लोगों की बाइंग है, जिन लोगों ने बढ़ते कॉइन में बाई किया कि यार ये कॉइन मूव कर रहा है, इसमें अच्छा अप ट्रेंड है, इसको बाई कर लेते हैं, तो ये नए ट्रेडर ज़्यादातर इस टाइप की गलती करते हैं। तो उन लोगों को तो 287 पर ये कॉइन ट्रेड कर रहा है तो अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल रहा होगा। तो 300 के अराउंड में सेल आउट करना ही है किसी भी कंडीशन में जिन लोगों ने ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से एंट्री लिया, तो 300 और 301, 320, 60-40 के रेशो में सेल आउट करना है, सॉरी 70-30 के रेशो में सेल आउट करें आप तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। 70-30 के रेशो में सेल आउट करके प्रॉफिट बुक करना। शॉर्ट टर्म वाले भी 320 के अराउंड में ऑलमोस्ट अपना जो भी टोटल टोकन है वो सेल आउट करेंगे 320, 340 तक का बढ़ा सकते हैं टारगेट, बाकी 320 अच्छा एरिया है। लॉन्ग टर्म में होल्ड कर सकते हैं क्योंकि डीसेंट्रलाइज जो भी एक्सचेंजेस है इनकी हाइप अच्छी खासी भी क्रिएट हुई है। डी जो डी डिसेंट्रलाइज फाइनेंस है उनकी भी अच्छी खासी हाइप क्रिएट हुई है, तो आप लॉन्ग टर्म में बिल्कुल इस कॉइन में होल्ड कर सकते हैं। बाकी एंट्री अभी नहीं लेनी, ये चीज़ ध्यान रखनी, क्योंकि बहुत सारे लोग एंट्री ले लेते हैं और फिर उनके कमेंट्स आते रहते हैं सर हमने यहाँ पर बाय कर लिया, वहाँ पर बाय कर लिया, अब क्या करें, अब क्या करें। तो एंट्री अभी नहीं लेनी है। प्रीवियस जो वीडियो शेयर किया था उसमें मैंने टारगेट्स बताए थे इस कॉइन के, हालांकि हमने बाइंग जो है वो पहले की थी 210 के अराउंड में, यहाँ पर जब ये कॉइन ट्रेड कर रहा था तो यहाँ से हमने बाई करके और ये टारगेट इसने एक टारगेट तो अचीव किया था, वहाँ पर मैंने 290 और 320 वाला टारगेट बताया था, तो फर्स्ट टारगेट तो इसने अचीव कर लिया था और सेकंड टारगेट अभी अचीव कर लिया। दूसरा, जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं उनके लिए हमने स्पेशली प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की ताकि वहाँ पर उनको चैट एक्सेस मिल पाए, जो भी क्रिप्टो करेंसी वो रिजोल्व हो पाए और वो क्रिप्टो लॉसेस से बच पाए, ओवर ट्रेडिंग नहीं करे, उनको वहाँ पर proper risk management, money management सिखाया जाए, प्रॉपर गाइडेंस शेयर किया जाए ताकि वो मार्केट में लंबे टाइम तक ट्रेड कर पाए। स्टार्टिंग में अगर अगर आप लॉस आपको देखने को मिला हो तो आप मार्केट से सिर्फ भागने की सोचेंगे कि पोर्टफोलियो रिकवर हो, अमाउंट रिकवर हो, हम यहाँ से जाइए, मार्केट तो स्कैम है जैसा कि बहुत लोग इस बारे में इसी टाइप की बातें करते हैं। तो ये ज़रूरी है कि स्टार्टिंग में उनको प्रॉपर गाइडेंस मिले, तो एक दो महीने आप उस चीज़ को ज्वाइन करके एक्सपीरियंस करें, फिर आप खुद ट्रेड करने लग जाएंगे, आपको चीज़ें समझ आने लगे। देखिए मार्केट है, मार्केट में लॉस होता है, लेकिन आपको क्या स्ट्रेटजी फॉलो करनी है, किस टाइप से ट्रेड करना, रेगुलर बेसिस पर या डेली बेसिस पर या मंथली में आपको किस टाइप से प्रॉफिट बुक करना है, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है।